सोचा की आज जल्दी उठकर पढ़ाई की जाए जल्दी उठने की कोशिश भी की लेकिन उठ नहीं पाए सोचा की मन लगा कर पढ़ाई की जाए तो पढ़ाई में मन ही नहीं लगा फिर सोचा कि आज राद बर जाप कर पढ़ाई की जाए तो कब आख लट गई पता ही नहीं चला पता ही नहीं चलेगा कि कब तुम्हारी जिंदगी बरबाद हो गई है और जब पता चलेगा तब बहुत देर हो चुकी होगी तब पता चलेगा तब इस बात का एसास होगा कि पढ़ना जरूरी था लेकिन अभी अभी तो तुमारे लिए थोड़ी दिर मोबाइल चलाना जरूरी है थोड़ी सी दिर टीवी देखना जरूरी है दोस्त का फोन आ गया तो उससे बात करना भी जरूरी है फेस्बुक, इस्टाग्राम, टिक टॉक पर एक बार नजर मारना भी बहुत जरूरी है तुमारे लिए शाम को दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलना भी बहुत जरूरी है छोटी छोटी चीज़ें बड़े बड़े कामों को रोगने की कब बज़े बन जाती हैं पता भी नहीं चलता ये बेवज़े की चीज़ों को अपनी जरूरी कामों की लिष्ट से अभी निकाल कर फेक दो क्योंकि ये काम उतने जरूरी हैं ही नहीं जितना तुमने इने बना लिया है तुम्हें लग लग गई है इन सब चीजों की ये सारे काम करने के बाद जब थोड़ा वो समय बच जाता है वो समय तुम अपनी पढ़ाई को देते हो हमेशा ये बात याद रखना के सही समय पर उठाया गया एक छोटा कदम भविश्य की बड़ी समस्याओं से बचाता है सुवे नीन नहीं खोलती है तो राद बर सोना बंद कर दो ठान लोग आज सूरे उतर देख कर ही दम लूँगा चाहे राद बर जागना पड़े राद बर जागकर पड़ूँगा जब तक कि ये चैप्टर कंप्लेट नहीं कर लूँगा खाना नहीं खाऊँगा क्योंकि तुमारे लिए कुछ भी जरूरी नहीं होना चाहिए कुछ भी नहीं ना खाना ना पीना ना सोना और नहीं सोचना क्योंक्कि जब सोचने लग जाओगे तो कब मन भड़क जाएगा कब अपनी किताब को बंद करें लिनिया कि दूनिया में पताowana गी से कि मुझसे नहीं होगा तो हमेशे अपने आपको याद दिला लेना कि तुमसे ही होगा दिन में 2-3 घंटे पढ़ाई करकर कोई बहुत बढ़ा तीर महीं मार लेते हो दिन में 24 घंटे पढ़ने की ठाल लो अब तुम कहोगे कि यह तो पागलपन है तो दोस्त पागलपन जरू ती वीडियो के अंत में बस इतना ही कहना चाहूंगा कि इस दुनिया में ऐसा कोई मुकाम ऐसी कोई मंजल नहीं है जो इनसान की पहुंच से दूर हो बिल गेट्स, स्टीव जॉब, माइकल जेक्सन, सचिन तेनलकर, निलसर मंडेला ये जितने भी लोग सफल हुए हैं और इतिहास बदला है उन्होंने इन लोगों की सफलता का रास क्या है इन लोगों ने कभी ये नहीं सोचा कि मैं नहीं कर सकता बलकि इन लोगों ने हमेश सोच से इस बात को साबित कर दिया कि इनसान जो भी चाहे वो कर सकता है बस जरूरत है तो एक द्रण सोच और कभी न तूटने वाले हौशले की दोस्तों अब आपने भी अपने मुकाम और अपने लक्ष को अपनी जिंदगी बना लिया है तो बिना कुछ सोचे समझे बिना किसी की सुने अपने लक्ष को हासिल करने के लिए पोरी शिद्दा से जोट जाईए और्फे मन में यह कर लिजी कि जब तक इस लक्ष को हासिल नहीं कर लीता किसी की रोकने से भी नहीं रुखूंगा अगर इस वीडियो में कई की बातों से सेहमत हैं तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस प्रयास का हिस्सा वनिये और हमेशा इस बात को याद रखिए कि इस दुनिया में कोछ भी कर पाना असंबब नहीं है बस आप सकारात्मक सोच के साथ अपने लक्ष की तरफ बढ़ते चलिए मैं मिलूगा आप से अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मकूर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा